Welcome to our YouTube channel Nisha Education. आज के इस वीडियो में हम राज्य शिक्षा केंद्र के दिशा निर्देशानुसार एक आदर्श शिक्षण योजना या teaching plan kaise banaye, आइए इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं। आज के इस वीडियो में मैंने कक्षा सातवीं विषय गणित का अध्याय दस प्रायोगिक ज्यामिति के लिए यहाँ पर आदर्श शिक्षण योजना का उदाहरण दिया है। यदि आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। सब्सक्राइब करने से होगा ये कि जब भी मैं अपनी शिक्षण योजना का वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप लोगों के पास आ जाए। तो चलिए देखते हैं पाठ दस प्रायोगिक ज्यामिति के लिए शिक्षण योजना का उदाहरण। तो सबसे पहले हम सारे कॉलम को एक बार देख लेते हैं। हमारे पास नौ कॉलम है। पहला कॉलम है अवधारणा क्षेत्र, दूसरा कॉलम है पाठ का नाम व क्रमांक, तीसरा कॉलम है पेडागॉजिकल प्रक्रिया या गतिविधियां एवं प्रस्तावना, चौथा कॉलम है सुझावात्मक शिक्षण सामग्री जिसे हम कहते हैं टीएलएम, पांचवा कॉलम है अनुमानित समय या कालखंड, छठवां कॉलम है लर्निंग इंडिकेटर, सातवां कॉलम है मूल्यांकन हेतु गतिविधियां एवं प्रश्न, आठवां कॉलम है आओ करके सीखें घर में या खेल खेल में, और लास्ट कॉलम है या नौवां कॉलम है लर्निग आउटकम्स। तो यदि हमें पाठ दस प्रायोगिक ज्यामिति के लिए एक आदर्श पाठ योजना बनानी है तो हमें अवधारणा क्षेत्र वाले कॉलम में किन बिंदुओं को लिखना है, आइए जानते हैं। तो अवधारणा क्षेत्र मतलब होता है कि हमें इस पाठ के अंतर्गत बच्चों को जो कुछ भी सिखाना है उन बिंदुओं को हमें यहाँ लिखना होता है। तो सबसे पहले शिक्षक पाठ्यपुस्तक का अच्छे से अध्ययन कर लें, तभी ये अवधारणा क्षेत्र वाले बिंदु वो आसानी से लिख पाएंगे। मैंने कक्षा एक से लेकर आठ तक पाठ्यपुस्तक की मदद से शिक्षण योजना कैसे तैयार करें इस पर एक वीडियो बनाया है। मैं उस वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप उसे भी चेकआउट कर सकते हैं। तो देखिए, अवधारणा क्षेत्र वाले कॉलम में मैंने प्रायोगिक ज्यामिति के लिए कुछ इस प्रकार से बिंदु लिखे हैं। समांतर रेखाओं की रचना करना पहला बिंदु, दूसरा बिंदु है त्रिभुजों की रचना करना एस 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 कसौटी पर, एस ए एस कसौटी पर, ए एस ए कसौटी पर और आर एच एस कसौटी पर। यहाँ पर ये साइड एंगल मतलब भुजा और कोण के आधार पर जितनी भी कसौटियाँ दी हुई हैं वो हम बच्चों को सिखाएंगे और यहाँ पर समांतर रेखाओं की रचना करना सिखाएंगे। अब देखिए सेकंड कॉलम होता है पाठ का नाम व क्रमांक। तो हमें क्या करना है, यहाँ पर पाठ का क्रमांक और नाम लिख देना है। तो मैंने लिख दिया है पाठ दस प्रायोगिक ज्यामिति।
फिर है पेडागॉजिकल प्रक्रिया, गतिविधियां एवं प्रस्तावना। तो आइए जानते हैं कि हमें इस कॉलम में किन बिंदुओं को लिखना होता है। तो देखिए, अवधारणा क्षेत्र में हमें जिन भी बिंदुओं को बच्चों को सिखाना होता है तो उन बिंदुओं को सिखाने के लिए हम जिन भी गतिविधियों का उपयोग करेंगे उन गतिविधियों को यहाँ पर लिखना होता है और ये गतिविधियाँ बाल केंद्रित होनी चाहिए। जैसा कि मैंने यहाँ पर लिखा है, शिक्षक कक्षा कक्ष में कागज की सहायता से कागज को मोड़कर उसमें बनने वाली लाइन को स्केल से खींचकर एक अन्य बिंदु से समांतर रेखा खिंचवाते हैं। मतलब कागज की मदद से बच्चों में समांतर रेखाओं की समझ लाते हैं। दूसरा बिंदु मैंने लिखा है, शिक्षक किसी आयताकार समतल कागज की ऊपर और नीचे के किनारों से समांतर रेखाओं की समझ बताते हैं। तो यहाँ पर हमें कुछ इस प्रकार की गतिविधियाँ करानी हैं। फिर तीसरे बिंदु में मैंने लिखा है, शिक्षक कक्षा कक्ष में स्केल और चांदे की मदद से त्रिभुज की रचना करवाते हैं और ये चारों कंडीशन में करवाते हैं। जैसा कि मैंने लिखा है, जब तीन भुजाएं दी हो, दो कोण और उनके बीच की भुजा दी हो। तीसरा बिंदु मैंने लिखा है, दो भुजा और उनके बीच का कोण दिया हो। और चौथा मैंने लिखा है, समकोण त्रिभुज के लिए कर्ण और एक भुजा दी हो। तो आप इस तरह की गतिविधियां बच्चों से करवा सकते हैं पेडागॉजिकल प्रक्रिया, गतिविधियां एवं प्रस्तावना वाले कॉलम में। फिर चौथा कॉलम है सुझावात्मक शिक्षण सामग्री या जिसे हम कहते हैं टीएलएम। तो आप सभी शिक्षकों को पता है कि हम कक्षा कक्ष में पाठ्य पुस्तक के अलावा अन्य सामग्रियों का उपयोग करते हैं और वे सामग्रियां ही टीएलएम कहलाती हैं। तो इस पाठ के लिए मतलब प्रायोगिक ज्यामिति के लिए मैंने यहाँ पर टीएलएम लिए हैं रूलर, परकार, ज्यामिति बॉक्स जहाँ पर सारी चीज़ें आ जाती हैं। फिर मैंने लिया है कागज, नेक्स्ट टीएलएम लिया है डिजिलिप सामग्री। तो इस प्रकार आप टीएलएम लिख सकते हैं। फिर पांचवा कॉलम है अनुमानित समय या कालखंड। तो इस कॉलम में हमें इस पाठ को पढ़ाने के लिए जितने भी कालखंड की आवश्यकता होगी उन कालखंडों की संख्या हम लिख देंगे और प्रति कालखंड का समय भी लिख देंगे। तो मैंने लिख दिया 45 मिनट। मुझे इस अध्याय को पढ़ाने में 10 कालखंड लगेंगे तो मैंने यहाँ पर टोटल 10 कालखंड लिख दिए हैं। आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा करके लिख सकते हैं। फिर अगला कॉलम है लर्निंग इंडिकेटर, जिसे हम हिंदी में कहते हैं सीखने के संकेतक। तो इस कॉलम में हमें ऐसे बिंदुओं को लिखना होता है जो बच्चों ने अभी तक सीखा है या इस पाठ के अंतर्गत उन्हें और क्या सीखने की आवश्यकता है। तो देखिए मैंने यहाँ पर लिख दिया और इसको लर्निंग इंडिकेटर वाले कॉलम को भी हम अवधारणा क्षेत्र वाले कॉलम से लिख सकते हैं कि हमें बच्चों को जो सिखाना है और जो हमने गतिविधियां कराई हैं उससे अभी तक बच्चे ने क्या सीखा है और उससे क्या अधिक सीखने की आवश्यकता है। तो मैंने यहाँ पर पहला बिंदु लिखा है, बच्चे अपनी नोटबुक में समांतर रेखाओं की रचना कर पाते हैं। दूसरा बिंदु लिखा है, समांतर रेखाओं को यदि तिर्यक छेदी रेखा काटे तो वहाँ बनने वाले एकांतर और संगत कोणों को बता पाते हैं। तीसरा बिंदु मैंने यहाँ लिखा है, त्रिभुजों की रचना कर पाते हैं उनकी कसौटियों पर, मतलब जो भी कसौटियाँ इस पाठ के अंतर्गत हमें दी हुई हैं उन सब कसौटियों पर वे त्रिभुज की रचना कर पाते हैं। फिर अगला कॉलम है मूल्यांकन हेतु गतिविधियां एवं प्रश्न। तो देखिए अभी तक हमने बच्चों को गतिविधियों के माध्यम से पढ़ाया या टीएलएम की मदद से पढ़ाया, अब उनका हमें मूल्यांकन करना होगा और मूल्यांकन करने के लिए जो हम गतिविधियां उपयोग में लाएंगे या उनसे जो प्रश्न करेंगे उन प्रश्नों को हमें यहाँ पर लिखना होता है। तो देखिए मैंने यहाँ लिख दिया है, शिक्षक बच्चों से प्रश्न पूछते हैं, एक रेखा ए बी खींचिए, इसके बाहर स्थित कोई बिंदु सी लीजिए, प्रकार व रूलर की मदद से सी से होती हुई ए बी के समांतर रेखा खींचिए। आप इस प्रकार के प्रश्न बच्चों से पूछ सकते हैं। आप अपने स्तर से अन्य प्रश्न भी यहाँ पूछ सकते हैं। अगला बिंदु मैंने यहाँ पर लिखा है, पाँच सेंटीमीटर भुजा वाले समबाहु त्रिभुज की रचना कीजिए। फिर तीसरा क्वेश्चन मैंने यहाँ पर लिखा है, त्रिभुज डी ई एफ बनाइए जहां डी ई बराबर चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर, ई एफ बराबर पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर और डी एफ बराबर चार सेंटीमीटर। तो आप मूल्यांकन हेतु गतिविधियां एवं प्रश्न वाले कॉलम में इस प्रकार से बच्चों से प्रश्न पूछ सकते हैं। और जैसा कि आप सभी को पता है, राज्य शिक्षा केंद्र के दिशा निर्देशानुसार कोई भी शिक्षक किसी अन्य शिक्षक की शिक्षण योजना की कॉपी नहीं करेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक उदाहरण बताया है, आप अपने स्तर से teaching plan बना सकते हैं। फिर देखिए आठवां कॉलम है, आओ करके सीखें घर में या खेल खेल में। तो यहाँ पर हमें बच्चों को ऐसे प्रश्न देना होता है जिससे बच्चे कुछ ना कुछ अवश्य सीखें घर में या खेल खेल में। तो हम उनको होमवर्क भी यहाँ पर दे सकते हैं इस कॉलम में। तो देखिए मैंने यहाँ पर क्या बिंदु लिखे हैं, सभी बच्चे कागज को मोड़कर समांतर रेखाएं बनाकर बताइए। फिर दूसरा बिंदु मैंने लिखा है, पांच प्रकार के अलग-अलग भुजाओं की लंबाई लेकर त्रिभुज की रचना कीजिए। फिर अगला क्वेश्चन मैंने बच्चों को दिया है, चांदा और स्केल की सहायता से समकोण त्रिभुज की रचना कीजिए। नौवां और लास्ट कॉलम है लर्निग आउटकम्स। तो लर्निग आउटकम्स का हिंदी में मतलब होता है सीखने के प्रतिफल या सीखने के परिणाम। तो ये कॉलम हमारे लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है क्योंकि इसमें हमने जो अध्याय बच्चों को पढ़ाया है उस अध्याय को पढ़ाने के बाद में बच्चों ने क्या प्राप्ति की है या उन्होंने अंत में क्या सीखा है, इस कॉलम में हमें ऐसे बिंदुओं को लिखना होता है। तो देखिए, मैंने यहाँ पर लिखा है किसी रेखा के समांतर अन्य रेखा की रचना कर पाते हैं। फिर दूसरा मैंने लिखा है त्रिभुजों की रचना S S A S A S मतलब side side side, side angle side कसौटी या एंगल साइड एंगल कसौटी और आर एच एस कसौटी पर कर पाते हैं। तो ये कॉलम लिखना बहुत आसान होता है। जो कुछ हमें बच्चों को सिखाना होता है वो अंत में इन सब प्रक्रियाओं से गुजरकर बच्चा सीख जाता है। तो हमें यहाँ पर सिखाना होता है और इन्हीं को हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि ये चीज़ें बच्चे यहाँ पर कर पाते हैं। तो आई होप ये नौ कॉलम पर आधारित कक्षा सातवीं विषय गणित पाठ दस प्रायोगिक ज्यामिति के लिए जो मैंने आदर्श शिक्षण योजना का उदाहरण दिया है आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.